चलिए शुरुआत करते हैं। आज के जो पेपर है इसको हम देखेंगे कि किस किस तरीके से क्वेश्चन पूछे गए हैं। सॉल्यूशन जो है पेपर का वो अभी हम आज ही जो इसके नेक्स्ट वीडियो आएगा उसके अंदर आपको पूरा एनालिसिस करके दिखाएंगे। बट यहाँ पे देखा जा रहा है एक जो एनालिसिस किया जाता है कि किस एरिया में से कितने क्वेश्चन आए हैं, कहां कहां से किस किस एरिया से क्वेश्चन पूछे गए हैं, किस स्पेसिफिक सब्जेक्ट से कौन कौन से क्वेश्चन आए, इस चीज को हम देखने वाले हैं। तो सेट बी को हमने शुरू किया है यहाँ पर। तो यहाँ पे जो पहला क्वेश्चन है वो नैनो ट्यूब्स को लेके है। नैनो ट्यूब्स का मेंशन किया गया था, तो ये साइंस एंड टेक्नोलॉजी का वैसे तो क्वेश्चन है हमारा, लेकिन CURRENT AFFAIRS का क्वेश्चन है साइंस एंड टेक्नोलॉजी सेक्शन से। नेक्स्ट क्वेश्चन हमने देखा था स्प्रेइंग ऑफ द पेस्टिसाइड्स। तो यहाँ पे बेसिकली जो ड्रोन्स होते हैं, ड्रोन्स की एप्लीकेशन के बारे में क्वेश्चन पूछा हुआ है। CURRENT AFFAIRS में हमने इसको डिस्कस किया था कि ड्रोन्स की एप्लीकेशंस क्या होती हैं, और ये CURRENT AFFAIRS न्यूज के अंदर भी अपीयर हुआ था। नेक्स्ट क्वेश्चन जो है उसका आंसर लीसा पाथफाइंडर है। तो लीसा पाथफाइंडर के ऊपर ये बेसिकली साइंस एंड टेक्नोलॉजी का वंस अगेन क्वेश्चन है जो कि न्यूज़पेपर में करंट में दिया हुआ था। तो अब तक करंट के क्वेश्चंस काफी सारे पूछे जा रहे हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा जेनेटिक चेंजेस को लेकर है, ये भी CURRENT AFFAIRS का क्वेश्चन है और यहाँ पे रिसेंटली न्यूज में दिया गया था और पर्टिकुलरली साइंस एंड टेक्नोलॉजी जो बायोलॉजी वाला सेक्शन होता है उससे पूछा गया है। देन हमने देखा है न्यूमोकोकल वैक्सीन के बारे में, तो ये भी करंट का क्वेश्चन है, बायो वाले सेक्शन से या पर्टिकुलरली वैक्सीन को लेकर यहाँ पे बात करी गई है। इसके बाद पब्लिक की इंफ्रास्ट्रक्चर, ये क्वेश्चन एज स्पेसिफिक करंट का नहीं है क्योंकि पहले भी इसके बारे में बातचीत करी जा चुकी है पब्लिक की इंफ्रास्ट्रक्चर के बारे में, तो जनरल क्वेश्चन, जनरल नॉलेज का क्वेश्चन आप इसे मान सकते हैं। देन नेक्स्ट क्वेश्चन जो है वो बेसिक डिफरेंस है प्लांट और एनिमल सेल्स के बीच में, आपको डिफरेंस बताना है। इजी क्वेश्चन है ये भी। अगर आपने एनवायरमेंट या इकोलॉजी का जो बुक है वो पढ़ा हुआ है तो उसका आंसर करना इजी हो जाएगा। Not specific from the CURRENT AFFAIRS, but current में इसका मेंशन किया हुआ था, लेकिन बुक भी आपने पढ़ी है तो आंसर कर सकते हैं। नेक्स्ट हमारा है एक्सपोजर टू बेंजीन पोल्यूशन, ठीक है, तो पोल्यूशन को लेकर और बेंजीन पोल्यूशन को लेकर आर्टिकल्स अपीयर हो रहे थे, तो यहाँ पे करंट का क्वेश्चन एनवायरमेंट इकोलॉजी के साथ करंट कनेक्ट करके ये पूछा गया। नेक्स्ट हमारा है ग्लोबल फाइनेंशियल क्राइसिस के बारे में, इकोनॉमिक्स का क्वेश्चन है, बट आपको पता है कि सिचुएशन इकोनॉमी की अभी उतनी अच्छी नहीं चल रही है, इस वजह से पूछा गया कि हमारी इकोनॉमी को इम्यूनिटी क्या क्या चीजें दे सकती है। तो करंट का क्वेश्चन इकोनॉमी से कनेक्ट करके पूछा हुआ है। If you withdraw 1 lakh in cash from, basically ये आपका कॉमन सेंस वाला क्वेश्चन है। अगर आपको इकोनॉमिक्स की सेंस है, अगर आपको पता है कि मनी सप्लाई के जो टॉपिक है उसको बारे में आपने पूरा अच्छे से पढ़ा हुआ है, तो इसका आंसर आपके लिए करना आसान हो जाएगा। नेक्स्ट हिस्ट्री हमारा सेक्शन जो वो शुरू होता है, तो यहाँ पे पूछा गया with reference to cultural history of India, एक टर्म दी गई है जिसका नाम है पैरामितास। पैरामितास के बारे में यहाँ पे क्वेश्चन पूछा गया, एंशिएंट मिडीवल मान सकते हैं इसको। देन हमारा जो मॉडर्न इंडियन हिस्ट्री है उसके अंदर से क्वेश्चन पूछा गया राखमबाई केस 1880 फोर के बारे में। नेक्स्ट हमारा again indigo cultivation modern Indian history से क्वेश्चन है। स्पेक्ट्रम की हमारी सीरीज में हमने इस क्वेश्चन को कवर भी किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा है वेलिजली के बारे में, फोर्ट विलियम्स को लेके, अगेन मॉडर्न इंडियन हिस्ट्री से स्पेक्ट्रम की सीरीज में इसे भी कवर किया था। उलगुलन मुंडा इसको कहते हैं, तो बिरसा मुंडा का रिवोल्ट है ये, ये भी हमने स्पेक्ट्रम की सीरीज में कवर किया था। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है जो कि किसके बारे में, लिटरेचर के बारे में, एंशिएंट इंडिया की पाणिनि, अमर सिमा एंड कालिदास के बारे में पूछा गया है। ये आपको स्पेक्ट्रम की सीरीज में नहीं मिलेगा, बट जो हमारी एंशिएंट इंडिया की एनसीईआरटी की जो सीरीज है यूट्यूब के ऊपर, वहां पर इसका जिक्र किया गया है। नॉट एग्जैक्टली, बट हाँ उस क्वेश्चन को देखते हो तो आंसर में से एक या दो स्टेटमेंट एलिमिनेट करना ईजी हो जाएगा आपके लिए। देन नेक्स्ट क्वेश्चन जो है वो है न्यू, प्रो न्यूक्लियर ट्रांसफर के बारे में, रिप्रोडक्टिव टेक्नोलॉजी को लेकर क्वेश्चन है। वैसे साइंस एंड टेक बायो का है और करंट के साथ इसे कनेक्ट करके पूछा गया। Then next artificial intelligence, again science and technology का क्वेश्चन है। नेक्स्ट हमारा है, ये बेसिकली साइंस एंड टेक्नोलॉजी का सेक्शन ही चल रहा है। विजिबल लाइट कम्युनिकेशन के बारे में पूछा गया, विजिबल लाइट कम्युनिकेशन टेक्नोलॉजी के बारे में, टेक्नोलॉजी और करंट अफेयर्स को मिक्स करके ये क्वेश्चन बनाया है। नेक्स्ट क्वेश्चन ब्लॉकचेन टेक्नोलॉजी का है। ब्लॉकचेन टेक्नोलॉजी कोई नई टेक्नोलॉजी नहीं रह गई, वही देखिए अगर आप पहली स्टेटमेंट देखें, बार बार वही घुमा फिरा के न्यूज़पेपर में भी वही पब्लिक लेजर के बारे में स्टेटमेंट दे रखी होती है, क्रिप्टो करेंसी ओनली, ये सब चीज़ें घुमा फिरा के दे रखी होती हैं। आंसर करना ईजी है, ऐसा नहीं है कि बिल्कुल इस साल के करंट अफेयर्स आपने पढ़े होंगे तो ही इसका आंसर कर सकते हैं। पिछले एक दो साल में कभी भी आपने ब्लॉकचेन के ऊपर कोई भी आर्टिकल पढ़ा है तो इसको आंसर करना ईजी हो जाएगा आपके लिए। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन जो है, अब हमारा पॉलिटी का जो सेक्शन है वो स्टार्ट हो रहा है। पॉलिटी के अंदर पार्लियामेंट्री सिस्टम के ऊपर एक क्वेश्चन है, ईजी है। कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया के पार्ट के बारे में पूछा है कि विच पार्ट के अंदर वेलफेयर स्टेट इसे डिक्लेयर किया गया है, ये क्वेश्चन डीपीएसपी का है। Then next consider the following statement, basic structure के बारे में बात करी गई है, इंडियन पॉलिटी का सेक्शन है तो ये क्वेश्चन हमारा इंडियन पॉलिटी का है हमारा। देन नेक्स्ट गांधीज्म और मार्क्सिज्म के बीच में डिफरेंस के बारे में पूछा है। यूजुअली इस तरीके की जो चीजें हैं बुक्स में नॉट एग्जैक्टली आपको नहीं मिलेंगी, लेकिन फिर भी हमने एमसीक्यूज के अंदर जो एक डिफरेंस था वो आपको बताया था, दोनों की विचारधारा में डिफरेंस क्या है। क्वेश्चन नहीं बनाया था इसके ऊपर, लेकिन एक्सप्लेनेशन के अंदर बताया था। इसी तरीके से जो गांधी और बोस है, उनकी सुभाष चंद्र बोस, उनकी विचारधाराओं के बीच का डिफरेंस भी आपको पता होना चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन जो हमारा है वो ब्यूरोक्रेसी के ऊपर है कि कैरेक्टरिस्टिक्स बताइए अप्रोप्रिएट ब्यूरोक्रेसी की। ये बेसिकली कॉमन सेंसिकल क्वेश्चन है, कहीं बुक में आपको नहीं मिलेगा। प्रीएम्बल ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन के बारे में भी आपसे यहाँ पर क्वेश्चन पूछा गया, इंडियन पॉलिटी के क्वेश्चन है। देन नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन जो है ट्वेंटी सेवन क्वेश्चन, जो कि गोल्ड ट्रांच के बारे में, जिसे रिजर्व ट्रांच भी कहते हैं, तो बेसिकली इकोनॉमिक्स का क्वेश्चन है, गोल्ड ट्रांच के बारे में मेंशन किया गया था इस बार के न्यूज़पेपर के अंदर। देन करंट अफेयर्स और इकोनॉमिक्स का क्वेश्चन कहा जा सकता है इसको। देन नेक्स्ट है part four of the constitution को लेकर, तो यहाँ पे हमारा ये क्वेश्चन इंडियन पॉलिटी का है, ठीक है। तो पॉलिटी और करंट अफेयर्स अभी तक काफी ज्यादा आए हैं, हिस्ट्री के क्वेश्चंस भी काफी ज्यादा हैं। Then according to the constitution of India अगेन इंडियन पॉलिटी का एक क्वेश्चन है, पूछा गया है कि रिप्रेजेंटेशन ऑफ पीपल एक्ट के बारे में और साथ में ही person who is eligible to vote can be made a minister in a state for 6 months even if he or she is not member of the legislature of that state. Exact statement Indian polity के अंदर जो हमने सीरीज करी थी लक्ष्मीकांत की उसमें दिया हुआ है। Consider the following statement. Next question जो है वो भी हमारा लक्ष्मीकांत से है, president of India can summon a session of parliament such as he or she thinks fit. तो ये क्वेश्चन जो है लक्ष्मीकांत सीरीज में हमने किया था, इंडियन पॉलिटी की सीरीज में। इजी क्वेश्चन है इंडियन पॉलिटी का। नेक्स्ट आधार के बारे में है, तो जनरल नॉलेज का क्वेश्चन है, मैं करंट का नहीं कहूंगा इसे। रीजन इज क्योंकि कुछ ऐसे फैक्टर्स के अंदर दिए गए हैं जो कि ऑलरेडी आधार के बारे में पुरानी न्यूज के अंदर मेंशन किए जा चुके हैं। नेक्स्ट हमारा पॉलिटी का क्वेश्चन है, Rajya Sabha has equal power with Lok Sabha. Exact ये क्वेश्चन हमने लक्ष्मीकांत की सीरीज में भी मेंशन किया हुआ है, जहां पे दोनों की पावर्स को कंपेयर किया गया है। एमपी लैड फंड ये हमने करंट में डिस्कस किया था अभी रिसेंटली अराउंड 40-45 डेज पहले, जहां पे एमपी लैड फंड के अंदर एक नई क्लोज आई थी कि पैसे को यूज किया जा सकता है। आपको पता है कि एमपी लैड के अंदर जो पैसा है 5 करोड़ का दिया जाता है कॉन्स्टिट्यूएंसी के लिए, और यहाँ पे ये पैसा यूज किया जा सकेगा किस चीज के लिए? ये पैसा यूज किया जा सकेगा जो कोरोना टेस्टिंग होती है, कोरोना इंफ्रास्ट्रक्चर के लिए। Then which one of the following categories of fundamental rights incorporate protection against untouchability in polity के दो क्वेश्चन है यहाँ पे 34 35। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन जो है इकोनॉमिक्स को लेकर है, और इकोनॉमिक्स को लेकर जो यूजुअल क्वेश्चन है, कोई करंट क्वेश्चन है, यूजुअल क्वेश्चन जो यहाँ पूछा गया है। देन कॉन्स्टिट्यूशन गवर्नमेंट की डेफिनेशन इंडियन पॉलिटी का क्वेश्चन है हमारा। इसके बाद का क्वेश्चन जो है फंडामेंटल राइट्स के ऊपर है। इंडियन लीगल सर्विस के बारे में भी यहाँ पे क्वेश्चन पूछा गया है। देन यहाँ पे वेरियस डिक्लेरेशन करंट का क्वेश्चन है, हमने तालोना तालानोवा डायलॉग के बारे में पूछा था। हेग कन्वेंशन को भी हमने काफी डिस्कस किया, अंडर टू कोएलिशन के बारे में भी हमने डिस्कशन किया है। तो इन तीन कोएलिशन के बारे में तो रिसेंट जो करंट आपकी हैपनिंग्स थी, करंट अफेयर्स के एमसीक्यूज थे, उसके अंदर हमने डिस्कस किया हुआ है। इसके बाद हमारा जो क्वेश्चन है वो आपका वेरियस इंचार्जेस के ऊपर है, तो यहाँ पे हिस्ट्री के ऊपर ही आपका क्वेश्चन पूछा गया है। With reference to religious history, यहाँ पे अगेन रिलीजियस हिस्ट्री के बारे में क्वेश्चन पूछा गया है, वेरियस सेक्ट के बारे में, बुद्धा एंड महायाना बुद्धिज्म के बारे में। देन उसके बाद है हमारा इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन को लेकर क्वेश्चन है। देन नेक्स्ट क्वेश्चन भी हिस्ट्री के ऊपर है, मिडिवल हिस्ट्री के ऊपर क्वेश्चन है दो, कि यहाँ पे ट्रेड कैसे किया जाता है, हुंडी के बारे में मेंशन किया गया है। इन सब का जो एक्सप्लेनेशन है वो हम करेंगे अभी, जस्ट इसे सरफेस लेवल पे देख रहे हैं कि किस किस एरिया से क्वेश्चन आए हुए हैं। देन नेक्स्ट है दसर कथा, जो इनके राइटर है उनका नाम दिया हुआ है, हिस्ट्री से क्वेश्चन है। गांधी इरविन पैक्ट को हमने जो अपनी स्पेक्ट्रम सीरीज थी उसमें डिस्कस किया है। विट्टल विध्वंसक जो मंथली जर्नल है इसके बारे में दिया हुआ है, हिस्ट्री से क्वेश्चन है। सेम नेक्स्ट क्वेश्चन भी आपका हिस्ट्री से है। अगले में जो मिडिवल हिस्ट्री है उसमें से एक रूलर की कैरेक्टरिस्टिक्स, जैसे हम पर्सनैलिटी वाले क्वेश्चन करते हैं स्पेक्ट्रम के अंदर, उस तरीके से दिया गया है कि किस पर्सनैलिटी को बताया जा रहा है यहाँ पर।
हाफ ऑफ द पेपर हमारा कंप्लीट हो चुका है। अभी तक history, current affairs, Indian polity जो है इनके क्वेश्चन ज़्यादा है। अब आएगी ज्योग्राफी की बारी, तो ज्योग्राफी का सेक्शन यहाँ शुरू होता है। तो यहाँ पे एडवांटेजेस दे रखी है, फर्टिगेशन के एडवांटेजेस के बारे में बताने के लिए कहा है। मिनरल्स के ऊपर एक क्वेश्चन है। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा जो है ओशन मीन टेम्परेचर के ऊपर है। इसके बाद फर्टिलाइजर, केमिकल फर्टिलाइजर के ऊपर एक क्वेश्चन है ज्योग्राफी के अंदर। Then Indian desert national park के ऊपर एक क्वेश्चन पूछा गया है यहाँ पर। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा है सियाचिन ग्लेशियर के ऊपर। फिर नेक्स्ट फेमस प्लेसेस पूछे गए हैं और कहाँ कहाँ पे वो लोकेट करते हैं। तो ये ज्योग्राफी मैप रिलेटेड क्वेश्चन आपका है, ये भी आपका मैप रिलेटेड सियाचिन ग्लेशियर वाला जो क्वेश्चन है ये भी आपका मैप रिलेटेड है। देन क्वेश्चन नंबर 58 को अगर देखें तो यहाँ पे पूछा गया 36% of India's districts are classified as over exploited और critical by the central ground water authority. तो यहाँ पे बेसिकली देखिए ज्योग्राफी और एनवायरमेंट इकोलॉजी को मिला के क्वेश्चन पूछे गए, तो वाटर का स्टेटस के बारे में क्वेश्चन है। नेक्स्ट क्वेश्चन जेट स्ट्रीम्स के बारे में है, जेट स्ट्रीम्स को लेकर क्वेश्चन स्टेटमेंट्स बनाई गई हैं। अगला टाइगर रिजर्व्स के बारे में है, which one has the largest area of the critical tiger habitat. तो ये तो करंट के मामले में हमने ये क्वेश्चन डिस्कस किया था, इवन द ज्योग्राफी के कोई अलग से एमसीक्यूज नहीं थे, लेकिन इसको हमने करंट में डिस्कस किया हुआ है। नेक्स्ट हमने शेड्यूल 6 के बारे में देखा था, वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट 1972, तो ये भी करंट में हमने डिस्कस किया है। देन नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा गुप्ता डायनेस्टी के बारे में पूछा गया। In ancient India the towns Ghantasala, Kadura and Chaul were also known as. तो आपका मिडीवल हिस्ट्री से क्वेश्चन है, इसको डिस्कस नहीं किया था हमने। What is the advantage advantages of zero tillage in agriculture. तो अगेन जो एनवायरमेंट इकोलॉजी और ज्योग्राफी को मिला के ये क्वेश्चन बनाया गया है। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है इंडिया नेशनल पॉलिसी बायोफ्यूल के ऊपर, करंट का क्वेश्चन है दोबारा से, जिसमें आपको इकोलॉजी वाला जो फैक्टर है वो भी दिख जाएगा। तो काफी सारे क्वेश्चंस ऐसे हैं जो कि कहीं ना कहीं CURRENT AFFAIRS में अपीयर हुए। मैं आपको बार बार यही कहता हूं कि स्टैटिक पोर्शन को स्टैटिक मत समझ के चलिए, स्टैटिक पोर्शन को स्टैटिक समझ के चलेंगे तो उसमें से 2 या 3 क्वेश्चन ही आ पाएंगे, तो पूरी बुक पढ़ेंगे उसमें से 2-3 क्वेश्चन सोल्व कर पाएंगे। लेकिन कहीं पे भी हिस्ट्री हो, ज्योग्राफी हो, आपकी पॉलिटी हो, वो कहीं ना कहीं करंट में अपीयर होते हैं, तो उसके ऊपर क्वेश्चन बनाए जाते हैं। देन नेक्स्ट क्वेश्चन जो है सोशल कॉस्ट ऑफ कार्बन के बारे में, एनवायरमेंट इकोलॉजी का क्वेश्चन है ये भी। देन ब्लैक ग्राम के कल्टीवेशन, खरीफ और रबी क्रॉप्स के बारे में ज्योग्राफी का क्वेश्चन है। नेक्स्ट क्वेश्चन भी जो है वो स्पेसिफिक क्रॉप के बारे में पूछा हुआ है। देन नेक्स्ट जो है सोलर पावर के ऊपर क्वेश्चन है आपका। अगेन आपकी जो ग्रीन एनर्जी है एनवायरमेंट इकोलॉजी को लेकर उसके ऊपर क्वेश्चन यहाँ पर पूछा गया है। इसके बाद करंट ट्रेंड्स कल्टीवेशन के बारे में पूछे गए हैं, यहाँ पे ज्योग्राफी का क्वेश्चन है ये। उसके बाद क्रॉप डाइवर्सिफिकेशन और various eco friendly agriculture practices, geography और इकोलॉजी को मिला के ये क्वेश्चन पूछा गया है। देन नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा है एग्रीकल्चर के अंदर पब्लिक इन्वेस्टमेंट के बारे में, तो इकोनॉमिक्स और ज्योग्राफी को मिला के ये क्वेश्चन जो है वो पूछा गया है। देन नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है interest coverage ratio of a firm in India, economics का क्वेश्चन है।
उसके आगे चलते हैं, फैक्टर्स और पॉलिसीज पूछे हैं कि price of rice in India को कौन कौन सी इफेक्ट करती है। तो इकोनॉमिक्स हमारा जो है दोबारा से इकोनॉमिक्स का क्वेश्चन पूछा गया है। नेक्स्ट हमारे CURRENT AFFAIRS में से the value of Indo Sri Lanka trade has consistently increase in the last decade. Again economics और इंटरनेशनल रिलेशन को मिला के क्वेश्चन पूछा गया है। देन अगला क्वेश्चन हमारा सेवेंटी फिफ्थ क्वेश्चन है, which were the following groups are the four countries members of G twenty. तो यहाँ पे जी ट्वेंटी के मेंबर्स CURRENT AFFAIRS के बारे में हम देखते हैं कि बिम्स्टेक के मेंबर्स कौन से हैं और साथ में सार्क के मेंबर्स कौन कौन से हैं, वेरियस ग्रुपिंग्स में जी फोर के मेंबर्स कौन है, जी ट्वेंटी के मेंबर्स कौन से हैं। तो ये जनरल नॉलेज का आपका CURRENT AFFAIRS का क्वेश्चन यहाँ पे पूछा गया है। किसान क्रेडिट कार्ड स्कीम के बारे में क्वेश्चन है, अगेन CURRENT AFFAIRS का आपका क्वेश्चन है। इसके बाद सीपीआई डब्ल्यूपीआई के बारे में क्वेश्चन है, इकोनॉमिक्स का बेसिक क्वेश्चन है और इसको हमने बहुत बार डिफरेंट यहाँ पे डिस्कस किया है। सीपीआई डब्ल्यूपीआई, सीपीआई कौन लेके आता है, डब्ल्यूपीआई कौन लेके आता है, सीपीआई क्या कैप्चर करता है, डब्ल्यूपीआई क्या कैप्चर करता है, दोनों में डिफरेंस क्या क्या होते हैं, वेटेज क्या क्या होता है, जो सेक्टर्स होते हैं वो भी हमने देखा था। इवन आपका जो आईएपी होता है उसको भी बहुत अच्छे से तफसील से डिस्कस किया था। फिर हमने यहाँ पे रिवर और कहाँ कहाँ पे ये फ्लो करती है इसके बारे में डिस्कशन किया, ज्योग्राफी का क्वेश्चन है। Then minimum support price current में काफ़ी न्यूज़ में था, ये हमने काफ़ी डिस्कस किया करंट के अंदर। देन इकोनॉमिक्स का commercial paper, CP, certificate of deposit, call money, zero coupon bond, ये बेसिक क्वेश्चन है। ऐसा नहीं है कि ये करंट का क्वेश्चन है। जो आपकी बेसिक इकोनॉमिक्स होती है, अगर आपने कोई भी बुक पढ़ी है तो वहाँ पे सीपीसीडी के बारे में मेंशन किया होता है, ईजी क्वेश्चन है। मतलब इस तरीके के क्वेश्चन जब हम लोग एग्जाम देते थे तब भी कई बार आ जाते थे, तो it's not a current question. चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा एटी फर्स्ट जो है वो एफडीआई को लेकर है और यहाँ पे पूछे India is one of the following is considered major characteristics. तो एफडीआई भी ज़्यादा नया टॉपिक नहीं है, वैसे करंट में टाइम टू टाइम मेंशन होता रहता है इसका। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा है इंटरनेशनल ट्रेड को लेके, इंडिया की एट प्रेजेंट इसको लेकर कौन सी स्टेटमेंट ठीक है। तो इंटरनेशनल ट्रेड, इंटरनेशनल रिलेशन और इकोनॉमिक्स को मिक्स करके क्वेश्चन पूछा है, करंट का क्वेश्चन है। Then the term West Texas Intermediate, ये हमने क्वेश्चन पूछा हुआ है, आपको यहाँ पे आंसर भी सही किया है। तो वेस्ट टेक्सास इंटरमीडिएट हमने CURRENT AFFAIRS में डिस्कस किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन जो है इंडियन इकोनॉमी को लेके है, नॉन फाइनेंशियल डेट क्या क्या इंक्लूड करता है, करंट का क्वेश्चन है और इकोनॉमी का एंगल इसके अंदर डाला हुआ है। देन आईएईए के सेफगार्ड के ऊपर क्वेश्चन पूछा है, इसके ऊपर हमने करंट में क्वेश्चन डिस्कस किया हुआ है। TRIMS trade related investment measures, ये क्वेश्चन भी हमने करंट के अंदर डिस्कस किया हुआ है, करंट का क्वेश्चन है, इकोनॉमिक टच है इसके अंदर। एटी सेवन्थ क्वेश्चन में हमने देखा है मॉनेटरी पॉलिसी आरबीआई की, RBI decide to adopt an expansionist monetary policy, which of the following would it not do. देखिए नोट को यहाँ बोल्ड किया हुआ है, तो क्या इसमें से नहीं किया जाएगा, इकोनॉमिक्स का क्वेश्चन है। एक्सपेंशनिस्ट पॉलिसी आपको बता दूं कोविड नाइनटीन के टाइम पे अडॉप्ट करी गई है, रीजन यह है क्योंकि स्लो डाउन आ रहा था उसकी वजह से।
देन इसके बाद with reference to Indian economy 1991 का जो एलपीजी रिफॉर्म्स हुए थे उसको लेकर स्टेटमेंट है। तो पुराना क्वेश्चन है, इकोनॉमिक्स का क्वेश्चन है, बुक में आपको स्टैंडर्ड बुक में मिल जाएगा इसका आंसर। इसके बाद शॉर्ट टर्म क्रेडिट डिलीवरेबल के बारे में, तो इकोनॉमिक्स आप देख रहे हैं, इकोनॉमिक्स सेकंड पार्ट में पचासवें क्वेश्चन के बाद इकोनॉमिक्स और करंट अफेयर्स छाया हुआ है पूरे तरीके से, बहुत ज्यादा क्वेश्चन इसमें से पूछे गए हैं। साइबर इंश्योरेंस के ऊपर पूछा है, India and cyber insurance for individuals, यहाँ पे करंट अफेयर्स का एक क्वेश्चन है। Then ninety first question last part पे आ गए हम यहाँ पे, तो यहाँ पे पूछा गया हिस्ट्री ऑफ इंडिया के बारे में, आपको वेरियस पेयर्स जो है उसको मैच करना है। तो वेरियस पेयर्स के अंदर आपको एक साइड पे दे रखे कि इन्होंने जो इंडिविजुअल पर्सनैलिटी है और सेकंड जगह पे कि उन्होंने क्या काम किया था। हिस्ट्री का क्वेश्चन है, एंशिएंट एंड मिडीवल का जो क्वेश्चन है वो भी काफी अपीयर हो रहे हैं। With reference to Indian elephants consider the following statement, maximum gestation period, तो एलिफेंट के बारे में एक जनरल नॉलेज का जो क्वेश्चन है कि हाईएस्ट एलिफेंट कहाँ पाए जाते हैं और इनका जेस्टेशन पीरियड क्या रहता है और इसमें जो बेसिकली जो काविंग है वो कब तक होती है, तो जीके रिलेटेड क्वेश्चन है ये, लेकिन कहीं ना कहीं इसका भी आंसर आपको करंट अफेयर्स के अंदर मिल जाएगा। Which of the following protected areas are located in Kaveri basin, तो बेसिकली मैप रिलेटेड क्वेश्चन है कि प्रोटेक्टेड एरिया कावेरी बेसिन आपको मैप पे देखना पड़ेगा, तो जियोग्राफी का मैप का क्वेश्चन कहा जा सकता है इसको। India's biodiversity, Ceylon, frogmouth, coppersmith, barbet, grey chinned, इनके बारे में पूछा गया कि ये क्या है, ठीक है। तो ये आपका स्टैंडर्ड जो इकोलॉजी वाली बुक रहती है एनवायरनमेंट की, वहां पे इसका आंसर मिल जाएगा। करंट का क्वेश्चन ये नहीं है। Which one of the following protected areas barasingha की कंजर्वेशन के लिए जाना जाता है, तो अगेन न्यूज़पेपर में भी मेंशन किया हुआ था, और वैसे अगर आप क्वेश्चन देखेंगे ज्योग्राफी का, इकोलॉजी का एक स्टैंडर्ड क्वेश्चन है जो कि मैप रिलेटेड क्वेश्चन है। Next, steel slag can be material for which of the following, यहाँ पे स्टील स्लैग जो है ये आपका, आप जनरल नॉलेज का क्वेश्चन इसको कह सकते हैं, न्यूज में भी इसको मेंशन किया हुआ था। नेक्स्ट क्वेश्चन जो हमारा है वो है मस्क डियर के बारे में, इसके नेचुरल हैबिटेट के बारे में, तो एनवायरमेंट इकोलॉजी का क्वेश्चन है। इसके बाद हमारा नाइन्टी एट्थ क्वेश्चन जो है वो किसके बारे में है, environment sustainability, reduce carbon footprint के बारे में, एनवायरमेंट इकोलॉजी का क्वेश्चन है ये भी। नाइन्टी नाइन्थ क्वेश्चन भी एनवायरमेंट इकोलॉजी में आपको आंसर मिलेगा। Coal ash contains arsenic lead, बिल्कुल ठीक है। बायोचार, ये तो न्यूज़पेपर में बायोचार मेंशन किया हुआ था, अभी दो ढाई महीने पहले बायोचार के ऊपर आर्टिकल आया हुआ था, तो ये करंट और आपका इकोलॉजी का क्वेश्चन है। तो अगर आप देखें अब तक के जो भी हमने क्वेश्चन सौ क्वेश्चंस देखे, इसमें कुछ ना कुछ आप कह सकते हैं कि बैलेंस कहीं ना कहीं दिखा है। अच्छी खासी हिस्ट्री पूछी हुई है, अच्छी खासी आपकी जो पॉलिटी है वो पूछी हुई है, साथ में इंडियन पॉलिटी के अलावा इकोनॉमिक्स के भी काफ़ी क्वेश्चन है, और जो CURRENT AFFAIRS है वो तो पूरे तरीके से छाया हुआ है, क्योंकि ये सभी क्वेश्चन कहीं ना कहीं CURRENT AFFAIRS में अपीयर हुए हैं, उनसे लेकर ही पूछे गए हैं। ज्योग्राफी कंपेरेटिवली थोड़ी सी कम है, मैं ये नहीं कहूँगा बहुत ज़्यादा कम है, बट थोड़ी मुझे कम लगी। हिस्ट्री के क्वेश्चन काफ़ी ज़्यादा थे, इवन मॉडर्न और एंशिएंट मिडीवल तीनों को ही अच्छे खासे क्वेश्चन थे। इंडियन पॉलिटी का भी फर्स्ट पार्ट के अंदर काफ़ी ज़्यादा क्वेश्चन थे। इकोनॉमिक्स के भी यूजुअली इतने क्वेश्चन नहीं आते, लेकिन इकोनॉमिक्स के क्वेश्चन CURRENT AFFAIRS के साथ मिलाकर काफ़ी ज़्यादा दिए गए थे, और CURRENT AFFAIRS तो अपने आप में किंग कहा ही जा सकता है इस पर्टिकुलर पेपर के लिए, क्योंकि काफ़ी सारे क्वेश्चन CURRENT AFFAIRS में से यहाँ पर दिए गए थे। तो अभी क्या है, अभी इसके वन बाय वन क्वेश्चन जो है हम एनालाइज करना शुरू करेंगे, किसका आंसर क्या है उसके बारे में बात करेंगे। फीडबैक ये रहा बच्चों का कि जो क्वेश्चन पेपर था मॉडरेट था, और जो हम अभी इसके एनालिसिस करेंगे उसके अंदर आपको बताएंगे कि कट ऑफ कितनी तक जा सकती है, और साथ में हर क्वेश्चन का आंसर क्या है और हर क्वेश्चन का आंसर जो भी ए बी सी डी में से है वो क्यों है। तो यहाँ पे आपको एक बेसिक जो आइडिया था कि किस में से कितने कितने क्वेश्चंस आए, ये आपको क्वेश्चन पेपर के बारे में पता चल गया। So stay tuned for the upcoming videos जहां पे हम पूरे पेपर को एनालाइज करने वाले हैं। Thanks for watching, good bye.